बॉलीवुड के खिलाड़ी akshay kumar के फैंस के लिए एक बुरी खबर है। फैंस अक्षय की जिस फिल्म का बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, अब अक्षय उसी फिल्म में नहीं नजर आएंगे। मैं बात कर रही हूँ अपकमिंग फिल्म hera pheri 3 की। किन कारणों की वजह से अक्षय ने इस फिल्म को छोड़ा है ये भी आपको बताऊंगी, बने रहिए मेरे साथ वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, बॉलीवुड के खिलाड़ी akshay kumar के हाथों से एक के बाद एक फिल्में फिसलती हुई नजर आ रही हैं। साल 2007 में आई फिल्म भूल भुलैया के सीक्वल को लेकर जब चर्चाएं तेज हो रही थी तो उसी बीच खबरें आने लगी थी कि भूल भुलैया 2 में akshay kumar नहीं बल्कि kartik aryan नजर आएंगे, और हुआ भी ऐसा ही था। फिल्म में भी kartik aryan ही देखने को मिले थे। अब एक बार फिर akshay kumar के हाथों से एक और फिल्म निकल चुकी है और ये फिल्म भी kartik aryan के ही हाथों लगी है। ये फिल्म akshay kumar के करियर की बेस्ट फिल्मों में से एक रही है। बात हो रही है hera pheri 3 की। hera pheri 3 को लेकर काफी टाइम से खबरें आ रही थी कि जल्द ही मेकर्स इस फिल्म पर काम शुरू करने वाले हैं। फिल्म से जुड़े सामने आए अपडेट्स में ऐसी खबर सामने आई है जिसे सुनकर आपको बिल्कुल भी अच्छा ना लगे। अक्षय के फैंस और hera pheri के तीसरे पार्ट का इंतजार कर रहे फैंस को ये बता दें कि hera pheri 3 में राजू यानी कि akshay kumar नहीं नजर आने वाले हैं। hera pheri 3 में akshay kumar होंगे या नहीं, इस बात को लेकर काफी टाइम से अटकलें चल रही थी, लेकिन अब ये कंफर्म हो चुका है कि अक्षय पाजी hera pheri 3 का हिस्सा नहीं होने वाले। इस बात की जानकारी खुद फिल्म में बाबूराव बने परेश रावल ने दी है। जब से खबर सोशल मीडिया पर आई है और फैंस को पता चली है, तब से कहीं ना कहीं फैंस निराश नजर आ रहे हैं। hera pheri के थर्ड पार्ट में kartik aryan नजर आएंगे। पहले कंफर्म नहीं था कि kartik aryan Raju भाई यानी कि akshay kumar का ही किरदार निभाएंगे या फिर उनके लिए फिल्म में कोई नया कैरेक्टर क्रिएट किया गया है, लेकिन अब ये भी कंफर्म हो चुका है कि kartik aryan akshay kumar का ही किरदार निभाएंगे। जी हाँ दोस्तों, akshay kumar को kartik aryan से रिप्लेस कर दिया गया है। hera pheri 3 की कहानी पहले के पार्ट से आगे नहीं बढ़ाई जाएगी, बल्कि एक नए सिरे से इस कहानी को लिखा गया है। hera pheri नाम सुनते ही हम सबके दिमाग में एक तिगड़ी बन जाती है जिसमें akshay kumar, परेश रावल और सुनील शेट्टी होते हैं। hera pheri के सभी पार्ट्स अब तक फैंस को काफी ज्यादा गुदगुदाते रहे हैं, लेकिन अब hera pheri 3 में अक्षय का ना होना फैंस को कहीं ना कहीं ये सोचने पर जरूर मजबूर कर रहा है कि hera pheri 3 में भी अभी तक बने इसके पहले पार्ट्स की तरह ही कॉमेडी देखने को तो मिलेगी या नहीं। फिल्म hera pheri 3 इन दिनों अच्छी खासी सुर्खियां बटोर रही है। ये कंफर्म हो गया है कि फिल्म में अब akshay kumar नहीं बल्कि kartik aryan नजर आएंगे। ऐसी खबरें आ रही थी कि अक्षय ने स्क्रिप्ट और डायरेक्टर की वजह से फिल्म को छोड़ा है। hera pheri 3 की कहानी अक्षय को ज्यादा पसंद नहीं आई और फिल्म का डायरेक्टर भी अब बदल दिया गया है। इसी वजह से अक्षय इस फिल्म को नहीं करना चाहते। लेकिन ट्रेड एनालिस्ट का कुछ और ही कहना है। उनका साफ तौर पर कहना है कि अक्षय फिल्म से इसलिए अलग हुए हैं क्योंकि मेकर्स उन्हें उनकी मुंह मांगी फीस नहीं दे पा रहे थे, लिहाजा फिल्म के मेन लीड में बदलाव हुए हैं। हालांकि मेकर्स ने इससे रिलेटेड अभी तक कोई ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं किया है।
कई ट्रेड एनालिस्ट का कहना है कि कोविड के बाद हालात बदले हुए हैं। प्रोड्यूसर्स अब स्टार्स को मोटी फीस देकर बड़े बजट की फिल्में बनाने से पहले सौ बार सोच रहे हैं, क्योंकि बॉक्स ऑफिस पर उनकी फिल्मों का कलेक्शन अब कुछ खास नहीं हो रहा है। अक्षय की पिछली कुछ फिल्मों ने फीका प्रदर्शन किया है, लिहाजा मेकर्स मौजूदा हालात के तहत उनकी फीस में तब्दीली चाहते हैं। अक्षय ने अपने अनुभव, कद और ब्रांड के तहत उसमें बदलाव नहीं कर रहे हैं, नतीजन hera pheri 3 जैसे हालात बन रहे हैं। बहरहाल kartik aryan के बिजी शेड्यूल को देखते हुए ये कयास लगाया जा रहा है कि नए साल से पहले तक hera pheri 3 फ्लोर पर जाती नहीं दिखाई देगी। कार्तिक अभी सत्य प्रेम की कथा की शूटिंग में बिजी है, फिर फ्रेडी के प्रमोशन पर जुटेंगे। उसके फौरन बाद कार्तिक कबीर खान की फिल्म की शूटिंग करेंगे। अब देखना है कि कार्तिक hera pheri की शूटिंग कब करते हैं। फिल्म को कौन डायरेक्ट करेगा कौन नहीं, इस बात पर भी अटकलें चल रही हैं। डायरेक्टर अनीस बज़मी को hera pheri 3 को डायरेक्ट करने के लिए मेकर्स काफ़ी ज़्यादा अप्रोच कर रहे हैं, लेकिन अनीस बज़मी ने अभी तक इस पर कोई फैसला नहीं लिया है। ये फिल्म अगले साल यानी कि साल 2023 में ही शूटिंग के लिए फ्लोर पर जाती हुई दिखाई देगी। बात करें akshay kumar की, तो akshay kumar ने खुद अपनी मर्जी से इस फिल्म को छोड़ा है, क्योंकि उन्हें फिल्म की कहानी और स्क्रीन प्ले दोनों ही नहीं पसंद आए। लेकिन फैंस hera pheri 3 में अपने पुराने वाले राजू को काफी ज्यादा मिस करेंगे। जल्द ही akshay kumar gorkha, selfie, rowdy Rathore 2, बड़े मियाँ छोटे मियाँ जैसी फिल्में लेकर बॉक्स ऑफिस पर आने वाले हैं। दोस्तों, आप hera pheri में kartik aryan को देखना कितना ज़्यादा पसंद करेंगे, या फिर बतौर राजू आपकी पहली पसंद akshay kumar ही हैं? हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे हमारी सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें।